नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो यूनिवर्सिटी और कॉलेज में जो छात्र हैं बीए या बीएससी, बीकॉम, एमएमएससी, एमकॉम के जो हैं, उनके जो सेकेंड ईयर या फिर जो फाइनल वर्ष के जो छात्र हैं उनकी परीक्षा जो कंडक्ट कराई जाएगी। हालांकि प्रमोट सिर्फ फर्स्ट ईयर और कहीं कहीं सेकेंड ईयर को कर रहे हैं, नहीं तो फर्स्ट सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर दोनों पेपर करा रहे हैं। तो सेकेंड ईयर में किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, किस प्रकार के पूछे जाते हैं, सारी डिटेल मैं आप लोगों को प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं, क्योंकि एक यूनिवर्सिटी ने फाइनली परीक्षाएं करा चुका है। वही मैं आप लोगों को मॉडल क्वेश्चन पेपर बताने वाला हूं कि किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं और आप लोगों को कैसे उसको हल करना होता है। संपूर्ण जानकारी के लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा। ये जो वीडियो वो सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है जिनकी परीक्षाएँ आने वाले दिनों में हैं, ठीक है। तो ध्यान समझिएगा, ओके। प्रूफ के साथ मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो ये आप लोग देख लीजिए, अभी आज ही पेपर ये हुआ है। मुझे लगा आप लोगों को मॉडल बता देना चाहिए कि किस प्रकार से पेपर हो रहे हैं। तो ये आप लोग देख लीजिए, B A part third examination 2021, यानी लॉकडाउन के बाद जो परीक्षाएं हो रही हैं वो यहाँ पर लिखा फर्स्ट सेकेंड थर्ड, यानी कि जो फर्स्ट पेपर होता है, सेकेंड होता है, थर्ड होता है, वो कुल मिला के एक ही पेपर होगा आप लोगों का, ठीक है। हिंदी में जैसे कि फर्स्ट पेपर सेकेंड थर्ड तीन होते थे, तो सिर्फ एक ही पेपर होगा, ध्यान रखिएगा। तीनों का सिलेबस में एक ही मिलाकर एक पेपर कराया जाएगा आप लोगों का। हिंदी का सिर्फ एक पेपर होगा, अगर दूसरा सब्जेक्ट है तो उसका भी एक ही होगा, यानी कुल मिला के फाइनल में दो सब्जेक्ट होते हैं तो सिर्फ दो ही पेपर होंगे, ओके। छः नहीं होंगे, जैसे कि एक सब्जेक्ट के तीन पार्ट होते हैं उस तरह नहीं होगा, सिर्फ दो पेपर होंगे, फर्स्ट और दूसरा सब्जेक्ट है तो उसका बस फर्स्ट, ठीक है। तीनों कम्युनिकेशन है। तो इसमें देख लेते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। तो ये सारे जो पेपर ये ओएमआर शीट पे हो रहे हैं, ठीक है। यानी कि ओएमआर शीट आप सभी को मालूम है, इसमें आप लोगों को जो क्वेश्चन सही रहता है उसको आप लोग गोला टिक करना होता है, ओके। अब देख दिखा देते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे। अभी आज ही ये मुझे पूरी जानकारी के साथ मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि प्रश्न किस प्रकार पूछे गए थे। ये देखो मल्टीपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आए थे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव आप लोग समझ पा रहे होंगे ना। आ, एक क्वेश्चन रहता है और चार ऑप्शन रहता है, जो सही होता है उसे आप लोगों को टिक करना होगा। ये थोड़ा आप लोगों को हो सकता है कि थोड़ा ही आप लोगों को ब्लर दिख रहा होगा, लेकिन फ़िलहाल जैसा मेरे पास आया मुझे मैं आप लोग को प्रोवाइड कर रहा हूँ। मैं क्वेश्चन आप लोगों को पढ़ के सुना रहा हूँ। इसमें जो प्रश्न पत्र लिखा है, पहला क्वेश्चन है कि लिखा सूरज ने किरण की कलम लेकर जो नाम लेकर जिसे पक्षी को पुकारा सो गया, यह पंक्ति भवानी प्रसाद मिश्र की किस कविता से अवतरित है? यानी कि ये जो पंक्ति है वो किस जो भवानी प्रसाद मिश्र जी उनकी कविता के किस से अवतरित की गई है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएंगे, नई इबारत बा है सतपुड़ा के जंगल, सी नंबर फूल कमल के और डी नंबर गीत फरोज के। तो राइट आंसर आप लोगों को इसमें सिलेक्ट करना होगा, जो होगा वो आप लोगों को टिक करना होगा, ओके। दूसरा क्वेश्चन हम आप लोगों को पढ़ के सुना देते हैं। चांद का मुंह टेढ़ा है किस कवि की कृति है? तो अज्ञेय, मुक्तिबोध, निराला, डी रघुवीर सहाय। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता सकता हूँ। हो सकता है आपके एग्जाम में भी इसी तरह के क्वेश्चन आ जाए, तो आप लोगों को ये क्वेश्चन सारे देख लेने और पढ़ लेने, समझ लेने, इसका आंसर निकाल लेना है, ठीक है। हो सकता है कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए, ठीक है। तो ये जो राइट आंसर इसका हो जाएगा चांद का मुंह टेढ़ा, ये कवि मुक्तिबोध ही है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा मुक्तिबोध कवि है, इनकी ही कृति है ये, ओके।
ठीक है, तो बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ध्यान में आप लोग समझ लीजिएगा। ओके, फिलहाल इसमें जो पूछे गए थे वो टोटल सौ क्वेश्चन पूछे गए थे, जिसमें सौ में से आप लोगों को सिर्फ पचहत्तर के ही आंसर देने थे, यानी कि पच्चीस परसेंट का आप लोगों को डिस्काउंट मिला था कोविड की वजह से। ठीक है, तो पचास में आप, सॉरी, सौ में से आप लोगों को पचहत्तर ही करने थे। ठीक है, तो इसी तरह तीन पार्ट में दिए गए थे, आ बा सा। ठीक है, तो इसी तीन पार्ट में दिए गए थे, जिसमें से आप लोगों को पच्चीस ही पच्चीस करने थे, यानी कुल मिला के पचहत्तर क्वेश्चन आप लोग करने थे। अगला क्वेश्चन है कि भूल भूल गलती कविता के रचना का क्या नाम है? मुक्तिबोध, अज्ञेय, त्रिलोचन, आलोक, चंदा। तो इसमें क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो मैं आपको बता दूं, भूल गलती कविता के जो रचनाकार हैं वो भी मुक्तिबोध ही हैं, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, मुक्तिबोध। ओके, चलिए हम दूसरा क्वेश्चन आप लोगों को अगले क्वेश्चन का आंसर बता देते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आप लोग पढ़ लीजिएगा, चार नंबर है, थोड़ा लॉन्ग है तो आप लोग आसानी से पढ़ सकते हैं। अगला पढ़ सकते हैं कि मुक्तिबोध मुक्तिबोध किस तार सप्तक के कवि थे? जो मुक्तिबोध कवि थे वो जो तार सप्तक आपने पढ़ा होगा वो कौन से तार सप्तक के कवि हैं? तृतीय, द्वितीय, प्रथम, चतुर्थ। तो हम आपको इसका राइट आंसर बता दें, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? सी नंबर, प्रथम के थे। ठीक है, मुक्तिबोध तार सप्तक के कवि प्रथम तार सप्तक के कवि थे। ठीक है, इसी तरह आप लोग छठा क्वेश्चन पढ़ लेंगे, सता क्वेश्चन पढ़ लेंगे, जो भी जो आप लोगों को इसमें है सारे हल कर लेने हैं, क्योंकि हो सकता है आप एग्जाम में आ सकते हैं। लिखा कि एक साहित्यिक की डायरी किसकी कृति है, तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता दूं ऑप्शन चार है, इसमें राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा मुक्तिबोध। इसके भी जो कवि कृति है वो ठीक है, एक साहित्यिक की डायरी वो है मुक्तिबोध की ही कृति है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि युग की गंगा के रचना रचना के कवि हैं आलोक चंदा, द्वयंत कुमार, केदारनाथ अग्रवाल, शिव मंगल सिंह सुमन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, केदारनाथ अग्रवाल जी हैं युग की गंगा की रचना के कवि। तो इसी तरह बहुत सारे इसमें क्वेश्चन दिए गए हैं, यानी कि कुल मिला के पचहत्तर क्वेश्चन आप लोगों को हल करने होते हैं सौ में से। इसी तरह मैं सारे क्वेश्चन मैंने यहाँ पिक कर लिए हैं। अगर आपको इसका सारा डिटेल में पढ़ना है, क्योंकि मैं सारी अगर क्वेश्चंस में आप लोगों को बताऊंगा या फिर उसका आंसर बताऊंगा तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चन जो मुझको मिले हैं ये मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम पर, तो वहाँ पर मैंने सारे क्वेश्चन जो हैं वो सारे मैं उसी पर डाल दूंगा, यानी कि पूरा मॉडल क्वेश्चन पेपर। तो आप लोग आसानी से इस क्वेश्चन का हल करके नेक्स्ट एग्जाम आप देने जा सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर आपको किसी अन्य सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन या किसी भी यूनिवर्सिटी का चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, मैं कोशिश करके वो भी आप तक प्रोवाइड करूँगा। कोई क्वेश्चन कोई सुझाव बेशक कमेंट करके पूछिए। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।